नमस्कार, मैं विष्णु शर्मा आप सभी का आपके ही अपने चैनल vishnu_Atp में हार्दिक स्वागत करता हूं। और आज मैं आप लोगों के लेकर आया हूं टू शॉर्ट मोरल स्टोरीज। पहला जो स्टोरी है वो है टीचिंग अ लेसन, और जो दूसरी शॉर्ट मोरल स्टोरी है वो है आपकी Guest और थीव्स। ठीक है, दोनों बहुत ही अच्छी स्टोरी है क्योंकि बहुत ही छोटी छोटी आप देख सकते हैं, लगभग आप देखेंगे हाफ पेज में ही एंडिंग हो गई है, इसलिए मैंने दो स्टोरी लाया है क्योंकि छोटी है और अच्छी स्टोरी है, दोनों आपको बहुत अच्छे लगने वाले हैं। बस कमेंट करके बताएंगे कौन सी स्टोरी ज़्यादा अच्छी लगी, क्योंकि हो सकता है दोनों अच्छी लगी हो लेकिन ज़्यादा अच्छी कौन सी थी आप लोग कमेंट करेंगे। सबसे पहले स्टोरी का जो टाइटल है वो है टीचिंग अ लेसन। ठीक है, इसका मतलब होता है सबक सिखाना या फिर पाठ पढ़ाना। तो भाई सबक सिखाने का मतलब या तो किसी से बदला लेने के लिए सबक सिखाते हैं, लेकिन इस स्टोरी में ऐसा नहीं है। यहाँ पे उसे कुछ कुछ पाठ पढ़ा रहे हैं, कुछ चीज सिखा रहे हैं, तो उसे भी टीचिंग अ लेसन बोलते हैं, सबक सिखाना। ठीक है, तो टीचिंग सिखाना, लेसन यानी एक सबक। अब देखते हैं क्या सबक किसे सिखाया गया, ये आग क्यों दिखाया गया है, अभी आपको पता चल जाएगा। शॉर्ट है, बहुत जल्दी एंडिंग हो जाएगी। पहला सेंटेंस देखते हैं, Yodha Singh was a proud commander in chief of a big kingdom. Yodha Singh was यानी था, अ प्राउड, एक प्राउड यानी होता है जिसे हम क्या बोलते हैं, स्वाभिमानी। ठीक है, कमांडर इन चीफ, अब ये एक पद होता है जिसे हम मुख्य सेनापति भी बोल सकते हैं, मुख्य सेनापति थे। ऑफ अ, ऑफ यानी का, अ यानी एक, बिग किंगडम यानी बड़े राज्य, किंगडम यानी होता है किसी राज्य को किंगडम कहा जाता है। क्लियर हो गया। योधा सिंह एक बड़े राज्य के मुख्य सेनापति थे, स्वाभिमानी मुख्य सेनापति थे। वन डे, एक दिन, a neighbouring king, neighbouring, neighbouring यानी जैसे नेबर यानी पड़ोसी होता है ना, तो वैसे नेबरिंग यानी पड़ोसी। किंग अटैक्ड, पड़ोस के राजा ने अटैक्ड यानी हमला किया, अटैक्ड, अटैक यानी हमला करना, अटैक्ड यानी हमला किया, पास्ट टेंस, the kingdom राज्य पर हमला कर दिया। Yodha Singh announced in the court, Yodha Singh ने क्या किया, अनाउंस्ड यानी घोषणा किया। क्या घोषणा कर दिया, इन the court, court यानी दरबार, दरबार में घोषणा किया, I can destroy the enemy army with a small. अब यहां पे आपको नया वर्ड मिलने वाला है कंटिंजेंट। ठीक है, कंटिंजेंट, कंटिंजेंट ओनली, सिर्फ। अब ये पूरा सेंटेंस का मतलब देखिए। अब उन्होंने दरबार में घोषणा की, I can destroy, मैं कर सकता हूं, कैन यानी कुछ चीज कर सकना, क्या कर सकना, डिस्ट्रॉय, डिस्ट्रॉय यानी होता है नष्ट करना, तो क्या हो जाएगा, I can destroy, मैं नष्ट कर सकता हूं, the enemy army यानी शत्रु सेना को, शत्रु सेना को नष्ट कर सकता हूं, विथ, विथ यानी से, अ स्मॉल एक छोटे से, ठीक है, कंटिंजेंट, कंटिंजेंट का मतलब होता है टुकड़ी, सैन्य दल। ठीक है, पूरी आर्मी यानी पूरा सेना हो गया, और टुकड़ी या छोटे से सैन्य दल जिसमें कम सैनिक होते हैं उसे हम क्या बोलते हैं, कंटिंजेंट। ओनली यानी सिर्फ। तो ये बोल रहा है मैं क्या कर सकता हूं, छोटे से टुकड़ी से शत्रु सेना का नाश कर सकता हूं। भाई उसे प्राउड था, अपने ऊपर गर्व था, तो यही बोल रहा कि छोटे से सेना से नष्ट कर दूंगा। Hearing this, sorry hearing his announcement, hearing यानी सुनकर, हिज यानी उसके, अनाउंसमेंट, अनाउंसमेंट यानी घोषणा, उसके घोषणा को सुनकर सुनकर the whole court was surprise. The whole, whole यानी पूरा, यहाँ पे डब्ल्यू साइलेंट होगा लेकिन लिखेंगे जरूर। The whole court यानी पूरा दरबार, वाज सरप्राइज्ड हैरान था भाई कि पूरे से फौज के बदले वो छोटे से सैनिक से ही कर दूंगा। ठीक है, प्राउड अपनी जगह होती है लेकिन ओवर कॉन्फिडेंस नहीं होनी चाहिए। That evening, उस शाम, the king went to meet Yodha Singh. The king Raja, went to यानी गए, टू मीट यानी मिलने के लिए, वेंट यानी गए, टू मीट यानी मिलने के लिए, योधा सिंह, योधा सिंह से मिलने गया राजा। भाई अब सीधी सी बात है, वही उनके मुख्य सैनिक है तो मिलने तो जाएंगे, युद्ध के बारे में चर्चा करने। अब क्या हुआ, Yodha Singh was sitting by a fire at that time. Yodha Singh was यानी थे, क्या थे, सिटिंग बैठे हुए थे, बाय अ फायर यानी आग के पास, तो बाय का यूज करते हैं, बाय अ फायर आग के पास बैठे हुए थे, एट यानी पर, that time यानी उस समय, उस समय पर राजा क्या हुए थे, आग के पास बैठे हुए थे। ड्यूरिंग the discussion, during यानी के दौरान, किसके दौरान, the discussion चर्चा, चर्चा के दौरान the king quietly picked up a burning stick from the fire. राजा ने क्या किया, क्वाइटली यानी चुपचाप, धीरे से, पिक्ड अप, पिक्ड अप यानी उठाया, ठीक है, अ बर्निंग स्टिक, बर्निंग यानी जलता हुआ, स्टिक यानी लकड़ी, जलती हुई लकड़ी को उठाया, फ्रॉम यानी से, किससे उठाया, the fire यानी आग में से, ठीक है, आग में से उसने जलती हुई स्टिक यानी लकड़ी उठा ली। देखिए मिलने गए, कुछ बोल नहीं रहे हैं, ठीक है, बैठे दोनों बातचीत हो रही थी, तब इसमें से एक जलती हुई लकड़ी को राजा ने उठा लिया और क्या कर दिया, and kept its aside, kept यानी रखा, कीप का पास्ट टेंस केप्ट और रखा, इट यानी उसे, असाइड यानी बगल में, असाइड यानी बगल में, और उसे उस आग के बगल में रख दिया, उसमें से निकाल के जहां आग नहीं थी वहां बाजू में रख दिया। आफ्टर अ फ्यू मोमेंट्स यानी आफ्टर यानी के बाद, अ फ्यू मोमेंट यानी कुछ देर के बाद, कुछ क्षण के बाद, कुछ समय के बाद, the stick went off, the stick went off यानी बुझ गई, ठीक है, वेंट ऑफ का यूज हम ऐसे करते हैं, वो जो लकड़ी थी वो बुझ गई, आग में से निकाले अलग रखे तो लकड़ी बुझ गई। Now the king again put the stick back into the fire. अब राजा ने क्या किया, अगेन यानी फिर से, पुट, पुट यानी रखना, तो रखा, the stick यानी उस लकड़ी को रखा, बैक यानी वापस, इनटू, इनटू यानी में, किसमें, the fire यानी आग में। अब राजा ने उस जो बुझी हुई लकड़ी को फिर से उस आग में रख दी, ठीक है, यहां से जो लकड़ी उठा के साइड में रखी थी, जो आग से हटने के बाद बुझ गई, उसके बाद थोड़ी देर बाद उस बुझी लकड़ी को फिर से इसमें डाल दिया राजा ने। फिर सीधी सी बात है, लकड़ी क्या हो गई, जलने लग गई। अब क्या हुआ, राजा ने कुछ नहीं किया, बस ये सब किया।
The stick again caught fire, the stick लकड़ी, अगेन यानी फिर से, कॉट यानी पकड़ा, कैच यानी पकड़ना, उसका पाशन कॉट होता है, कॉट फायर, फिर से आग पकड़ लिया उसमें, भाई पकड़े गए, सीधी सी बात है। योधा सिंह अंडरस्टूड, देखिए राजा ने कुछ नहीं कहा, लेकिन क्योंकि भाई वो सेनापति थे, इतने समझदार तो रहेंगे ही, योधा सिंह अंडरस्टूड समझ गए। What the king wanted to say, what the king राजा क्या, वांटेड यानी चाहते थे, टू से यानी कहना, राजा क्या कहना चाहते थे, योधा सिंह समझ गए। विथ फोल्डेड हैंड्स, विथ यानी साथ में, फोल्डेड हैंड्स यानी जुड़े हुए हाथ के साथ, ऐसे हाथ जोड़कर जो बोलते हैं ना, हाथ जोड़कर, he said उसने कहा, I will go with the army, I will go मैं जाऊंगा, विल गागी के फ्यूचर टेंस, मैं जाऊंगा, विथ यानी साथ में, the army मैं आर्मी के साथ जाऊंगा या फिर मैं आर्मी के साथ हूं, ऐसे बोलते हैं, तो वही बोलते हैं I will go with the army. यानी पहले क्या बोल रहा था, आर्मी के साथ नहीं, इतना उसे प्राउड था, घमंड था कि मैं छोटे से टुकड़े से ही क्या कर सकता हूं, अभी सेकंड स्टोरी बची है ना, चले नहीं जाइएगा, कि मैं छोटे से टुकड़े से क्या कर सकता हूं, शत्रुओं का नाश कर सकता हूं। लेकिन राजा समझ गए थे इन्हें थोड़ा सा ज्यादा प्राउड है, ओवर कॉन्फिडेंस है। भाई कॉन्फिडेंस और ओवर कॉन्फिडेंस में आपको पता है थोड़ा सा ही अंतर होता है समझने वाले के लिए, लेकिन होता बहुत अंतर है। तो ओवर कॉन्फिडेंस में थे कि मैं तो हरा दूंगा, लेकिन राजा ने समझाने के लिए कहा भाई आप अगर अपने फौज से, सेना से, है ना, सेना से थोड़ी सी टुकड़ी अगर निकाल लेते हो तो हो सकता है ये बुझ जाए, क्योंकि वहां के सेना आपको हरा सकते हैं। लेकिन यदि आप फौज के साथ ही रहो तो आप हमेशा जलते रहोगे, जलते रहोगे, यानी एक होकर आप सबको जला सकते हो, लेकिन अकेले रह के बुझ जाओगे। तो भाई इसकी मोरल क्या है, नैतिक शिक्षा क्या मिलती है? Unity is strength, unity यानी एकता, इज यानी है, स्ट्रेंथ यानी शक्ति या फिर बल। जैसे बोलते हैं ना एकता में बल है, एकता में शक्ति है, वही है, एकता में शक्ति है। तो भाई हमेशा आप लोग भी एक होकर रहें, जरूरी नहीं केवल फैमिली के साथ, अपने दोस्तों के साथ, रिलेटिव के साथ, आप हमेशा एक होकर रहिए, आपको हमेशा बल मिलेगी। अब यहाँ पे जस्ट रिलेटिव वाली बात आती है तो उसी से संबंधित एक स्टोरी है, तो देखते हैं किस टाइप के रिलेटिव्स है। सेकंड स्टोरी है Guest और थीव्स। पहली स्टोरी पसंद आई तो प्लीज लाइक कर देंगे आप लोग। Guest और थीव्स, Guest यानी मेहमान, बहुत सारे मेहमान, और या थीव्स यानी चोर, बहुत सारे चोर, ठीक है, मेहमान या फिर चोर, ये उसका टाइटल है। अब यहाँ पे हमें ये देखना है कि वो मेहमान है कि चोर है, और अभी क्या क्या होगा आपको पता चलेगा। बहुत ही छोटी स्टोरी है, ये भी जल्दी इसकी एंडिंग हो जाएगी और बहुत मजा आने वाला है। अब देखते हैं, some distant relatives arrived at the mansion of Seth Dinanath. एक साथ मैंने पढ़ दिया, अब ट्रांसलेशन के समय कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, थोड़ा छोटा छोटा करके तोड़ तोड़ के आप translate कीजिए, स्टार्टिंग में आपको समझ आएगा। सम यानी होता है कुछ, डिस्टेंट यानी दूरी, कुछ दूर के, डिस्टेंस नहीं लिखा हुआ है, डिस्टेंट लिखा हुआ है। डिस्टेंस यानी दूर के, लेकिन डिस्टेंट यानी सॉरी डिस्टेंस यानी होता है दूरी, डिस्टेंट यानी दूर के, दूरस्थ, कुछ दूर के रिलेटिव्स यानी रिश्तेदार, जिसे संबंधी भी बोलते हैं, कुछ दूर के रिश्तेदार अराइव्ड यानी पहुंचे, एट, एट यानी पर, कहां पर पहुंचे? The mansion, mansion यानी होती हवेली, हवेली पर, ऑफ यानी कि किसकी हवेली? सेठ दीनानाथ, सेठ दीनानाथ। अब नाम तो वही रहेगा, उसका ट्रांसलेशन तो होगा ही नहीं। तो क्या होगा? कुछ दूर के रिश्ता रिश्तेदार सेठ दीनानाथ के हवेली पर पहुंचे, ऐसे होगा। बिल्कुल वर्ड का मीनिंग आपको पता चलेगा, आप अपने हिसाब से ट्रांसलेशन कर सकते हो। अब क्या हुआ जब रिश्तेदार पहुंचे तो Seth Dinanath asked his secretary, ठीक है, इसे हम कैसे पढ़ेंगे? वैसे पढ़ेंगे सेक्रेटरी, इसे हम टरी पढ़ेंगे। सेक्रेटरी, कई लोग ऐसे पढ़ते हैं सेक्रेटरी, ऐसे पढ़ते हैं सेक्रेटरी, लेकिन इसे हम क्या बोलेंगे? अलग अलग पढ़ेंगे, सेक्रेटरी, सेक्रेटरी, इस प्रकार से। तो सेठ दीनानाथ ने क्या कहा? आस्क्ड, आज यानी पूछना भी होता है और किसी को कुछ काम करने के लिए कहना, आज्ञा देना को भी आस्क्ड कहते हैं। तो सेठ दीनानाथ ने क्या किया? उन्हें आज्ञा दी, करने के लिए कहा his secretary, ठीक है, सेक्रेटरी का मतलब होता है सचिव, उनका जो काम करने वाला होता है, उसके नीचे का जो होता है अपने साथ जिसे रखते हैं कि जो काम संभालता है उसे हम सेक्रेटरी बोलते हैं। रमन, जिसका नाम रमन था, उसे क्या कहा देखिए, to take good care of them, to take good care, तो टेक गुड केयर मतलब होता है अच्छी देखभाल, ऑफ देम यानी उनकी, तो जो रिश्तेदार थे उनकी अच्छी देखभाल करने के लिए कहा। सून, सून यानी जल्दी ही। Raman came to know, Raman उसका नाम है, केम टू नो, अब केम टू नो का मतलब एक साथ होगा, केम टू नो का मतलब होता है पता चला। रमन केम टू नो यानी रमन को पता चला, the guests मेहमान, वर यानी थे, वेरी ग्रीडी बहुत लालची, ग्रीडी यानी होता है लालची, उसे पता चला कि मेहमान बहुत लालची थे। They stole every costly thing they had an access to, ठीक है, दे यानी वे, स्टोल, स्टोल यानी चुराते थे, क्या करते थे? चुरा लिया था, चुराते थे। ये स्टोल किसका पास है? स्टील का। स्टील यानी होता है चुराना। अब स्टील का दो स्पेलिंग है, एक स्टील होता है S T E A L, वो स्टील यानी चुराना होता है, ठीक है, उसी का पास स्टोल है। और एक स्टील होता है S T double E L, वो तो आपका स्टील का जो बर्तन वर्तन होता है वो वाला स्टील, इस्पात जिसे कहते हैं, ठीक है। दे स्टोल उन्होंने चुराया, एवरी यानी सभी, कॉस्टली यानी महंगी, कॉस्टली महंगी, थिंग यानी चीजों को, सभी महंगी चीजों को, they had an access to, तो इसका मतलब क्या होता, जो उनके एक्सेस में था, तो एक्सेस यानी क्या था, पहुंच में, ठीक है, जो उनके पहुंच तक था वो सभी महंगी चीजें उन्होंने चुरा ली जो उसके आसपास थे। बट लेकिन he went on giving them the best hospitality, hospitality इसका मतलब होता है मेहमान नवाजी। उसे पता चल गया कि भाई ये सभी महंगी चीजों को वो लोग क्या करते थे, चुरा लिए थे, लेकिन He went on, went on यानी क्या होता है? वेंट ऑन का मतलब होता है गिविंग, यानी देता चला गया। He went on giving यानी देता चला गया। यहाँ पे गया नहीं होगा, है ना, देखिए गया तो लिखा हुआ he went on, वो देता चला गया। देम यानी उन्हें, the best यानी सबसे अच्छी, हॉस्पिटैलिटी मेहमान नवाजी। पता चलने के बाद भी उस रमन ने, जो राजा के सचिव थे, जो सॉरी सेठ दीनानाथ के सचिव थे, उसके बाद भी उन्होंने उन्हें बहुत अच्छी मेहमान नवाजी दी। सोचिए, पता चलने के बाद भी कि चोर है। सून जल्दी ही, the time केम समय आया, केम यानी आया, कम यानी आना, उसका पास्ट टेंस केम यानी आया, समय आया। When the guest began to depart, depart, जब the guest मेहमान, began to depart, began to depart का मतलब क्या होता है? जाने लगे। जब उनके जाने का समय, प्रस्थान का समय, उसे डिपार्ट बोलते हैं। तो जब वो जाने लगे, जाने का समय आया, Raman went to the guest, Raman went to यानी गया, the guest मेहमान के पास गया, and handed them a bill of nine thousand rupees. Handed, handed यानी सौंप देना, उसे देना, सौंप दिया, ठीक है, देम यानी उन्हें, अ बिल यानी एक बिल, ठीक है, हम बोलते हैं ना बिल यानी क्या होता है भाई, कोई भी चीज की, वस्तु का, सामान की, हम बोल सकते हैं, एकदम हिंदी तो याद नहीं आ रहा है, उसे हम लिस्ट बोल सकते हैं, समझ लीजिए। तो उन्होंने बिल थमा दिया ऑफ नाइन थाउजेंड रुपीज यानी नौ हजार रुपयों का बिल थमा दिया, ये लो भैया तुम्हारा bill. The Seth became angry, the Seth वो जो सेठ था, बिकेम यानी हो गए, एंग्री यानी गुस्सा, क्रोधित हो गए, गुस्सा हो गए, भाई होंगे ही, मेहमान को आप नौ हजार का बिल दे रहे हो, कोई ये हमारे यहाँ कोई आ, क्या होटल थोड़ी है, हमारा ये मकान है, वो यही सोचे गुस्सा हो गया। अब क्या हुआ, एंड आस्क्ड, और आज यानी पूछा, रमन, रमन से, फॉर एन एक्सप्लेनेशन, नहीं अब यहां पे आज यानी पूछा नहीं होगा, मांगा, क्या मांगा रमन से, फॉर एन एक्सप्लेनेशन। एक्सप्लेनेशन यानी क्या होता है, समझाना, ठीक है, या फिर व्याख्या करना। तो उसे समझाने के लिए कहा, भाई तुम मुझे समझाओ ऐसा क्यों किया। रमन रिप्लाइड, अब देखिए रमन ने जवाब दिया, सर, सर यानी सर महोदय जिसे कहते हैं, this is the bill of the things, यह बिल है, ऑफ the things यानी वस्तुओं की, ये वस्तुओं की बिल है, which your guest have stolen from your mansion, which यानी जिसे, your guest आपके मेहमान, have stolen चुराए हैं, चुराया है, प्रेजेंट परफेक्ट टेंस, have या फिर हैज के साथ थर्ड फॉर्म का यूज होता है, स्टील का थर्ड फॉर्म स्टोलन, स्टील, ठीक है, first form stole, second form stolen, third form, तो ये परफेक्ट टेंस इसलिए थर्ड फॉर्म का यूज किया गया है। जो आपके मेहमानों ने चुराई है, फ्रॉम your mention, from यानी से, किससे, your mention आपके हवेली से। क्लियर हो गया भाई, ये नौ हजार का बिल आपके मेहमानों को इसलिए दिया हूं क्योंकि ये उन वस्तुओं की क्या है? बिल है जो इन्होंने क्या किया था, चुराई है। The Seth understood everything, सेठ समझ चुके थे, एवरी एवरीथिंग यानी हर चीज, सब चीज समझ गए। He wanted to hand it, sorry he wanted वह चाहते थे, to hand them over, hand them over यानी सौंप देना, किसे सौंपना? टू the police. Police, इसे बहुत सारे पुलिस ऐसे पढ़ते हैं लेकिन प्रोनाउंसिएशन पुलिस ही होता है। आप नीचे सर्च मार लेंगे गूगल में, आपको पता चल जाएगा। ओवर the police यानी पुलिस को, हैंडेड देम ओवर यानी सौंप देना, वो पुलिस को सौंप देना चाहते थे। बट लेकिन, when they beg for mercy, जब, लेकिन जब दे बेग फॉर मर्सी यानी उन्होंने, बेग फॉर मर्सी यानी क्षमा प्रार्थना करना, माफी मांगना, जब उन्होंने माफी मांगी, मर्सी यानी वैसे तो करुणा होता है, करुणा की भीख मांगना ऐसे भी बोलते हैं, लेकिन नॉर्मल में हम क्या बोलते हैं, क्षमा, क्षमा प्रार्थना करना। जब माफी मांगी, he let them go, let them यानी जाने देना, गो यानी जाना, ठीक है, तो let them go यानी उन्हें जाने देना, तो let them यानी कुछ करने देना, तो उन्हें जाने दिया। चलो भाई माफी मांग ली तो जाने दिया। तो इससे में मोरल क्या मिलती है? अ ट्रू एम्प्लॉय, एक सच्चा एम्प्लॉय यानी क्या होता है? कर्मचारी या फिर काम करने वाला, एक सच्चा काम करने वाला, एक सच्चा कर्मचारी is better than, better यानी अच्छा होता है, then जब दो चीजों के बीच में तुलना करते, कंपेयर करते तो then का यूज करते हैं, ठीक है। किसके तुलना में? डिसीटफुल, डिसीटफुल यानी होता है धोखेबाज, कपटी, रिलेटिव्स यानी रिश्तेदार। तो इसका पूरा मतलब क्या होगा? एक सच्चा कर्मचारी या फिर सच्चा काम करने वाला धोखेबाज रिश्तेदारों से अच्छा होता है। क्लियर हो गया? सच्चा कर्मचारी एक धक एक धोखेबाज रिश्तेदारों से अच्छा होता है। तो भाई यही हमें यहाँ पे सीखने मिला। देखिए वो उनके रिश्तेदार थे, हालांकि दूर के थे, लेकिन जो भी हो रिश्तेदार थे, तो भाई वो किसी भी अपने कर्मचारी से अच्छे होने चाहिए। लेकिन जरूरी नहीं है कि रिश्तेदार है तो अच्छे हो, आपके काम करने वाला है तो बेईमान हो, ये भी जरूरी नहीं है। इसलिए यहाँ पे हमें ऐसे मोरल मिलती है। और इसका टाइटल अभी पता चल गया कि Guest और थीव्स, वो मेहमान थे या फिर चोर थे। आप बताइए मेहमान थे कि चोर थे? हम क्या बोलेंगे? वो चोर मेहमान थे जी, दोनों सही हो गया। वो क्या थे? चोर मेहमान थे, जो मेहमान बनकर आए, यानी मेहमान ही थे उनके दूर के, लेकिन सब चीजों को चुरा लिए। तो भाई ये थी स्टोरी, और मैंने आप देखिए आज पूरा डिटेल में ट्रांसलेशन किया, इसलिए मैं छोटी छोटी स्टोरी लेकर आता हूँ ताकि आपको डिटेल में ट्रांसलेशन मिले, एक एक चीज़ समझाने का मौका मिले। और जो पूस की रात है उसमें बहुत से लोग कमेंट किए, सर इतनी लंबी लंबी क्यों लाते हो, तो बता दो भाई। ऐसे ऐसे मेरे सब्सक्राइबर है जिन्हें बहुत से लोगों को बहुत लंबी चाहिए, बहुत को मीडियम चाहिए, बहुत तो ऐसे सर पाँच मिनट का ही बनाइए। तो भाई सबका ख्याल रखना होता है, तो आपके टीचर होने के नाते सबका ध्यान रखना होता है। तो आज की स्टोरी मीडियम लेंथ वाली, तो आप सभी को पसंद आई हो, कौन सी स्टोरी पसंद आई नीचे आप कमेंट करेंगे, किसी वर्ड की मीनिंग नहीं समझ आई तो वो भी कमेंट करेंगे, सब चीज़ में आपका रिप्लाई जरूर देने का प्रयास करूंगा। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, आपका दिन शुभ रहे। स्क्रीनशॉट आपको फेसबुक पेज या फिर कम्युनिटी में आपको उपलब्ध करा दूंगा। एक बार फिर आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, आपका दिन शुभ रहे।